तो वेलकम अगेन. तो देखिए आज की इस वीडियो के अंदर हम एक टॉपिक करने वाले हैं जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि नंबर ऑफ़ ट्रायंगल्स हम कैसे फाइंड करें। तो देखिए आपको कुछ ये फिगर दिख रहा है, इसके अंदर बहुत सारे ट्रायंगल्स हैं। हमें फाइंड करना है कि नंबर ऑफ़ ट्रायंगल्स इसमें कितने हैं। तो सबसे पहले हमें देखना है जो ये बेस के अंदर कितने ट्रायंगल हैं, इसे हम काउंट करेंगे। देखिए वन टू थ्री एंड फोर। अब देखिए आपको सबसे पहले फाइंड आउट करना है ये इवन है या ओड है। अब देखिए फोर है तो ये क्या है, एक इवन। अगर हिंदी में बोले तो इसे बोलते हैं हम सम। अब यहाँ पर देखिए सम है मतलब एन की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर। तो अब आपको मैं एक फॉर्मूला बताता हूँ, अगर इवन हो मतलब if n is equal to even number, मतलब कोई भी इवन नंबर हो या फिर सम हो, तब हम फॉर्मूला लगाएंगे n n plus two, two n plus one divide by eight. अब देखिए इसको सोल्व करना है सिंपली, एन की वैल्यू हमें पता लग चुकी है फोर है, four, four plus two, four into two eight, eight plus one divide by eight. Further इसको सोल्व करेंगे, देखिए सोल्व करने पर ही क्या आ जाएगा, four into six into nine divided by eight. अब देखिए फोर से जाएगा टू टाइम्स, टू से जाएगा थ्री टाइम्स, तो हमारे पास आंसर आ गया ट्वेंटी सेवन ट्रायंगल्स, मतलब सत्ताईस त्रिभुज हैं इसके अंदर। देखिए फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले हमें जो इसके बेस के अंदर ट्रायंगल है वो काउंट कर लेने हैं। देखिए यहाँ पर कितने थे, वन टू थ्री फोर। अब देखिए अगर ये इवन है, इवन मतलब सम संख्या है, मतलब चार एक सम संख्या है, तो हमें सिंपली फॉर्मूला लगाना है n n plus two, two n plus one divide by eight. Simply इसको सोल्व करेंगे। देखिए वैल्यूज पुट की मैंने, एन की वैल्यू फोर थी, four plus two, four into two eight, eight plus one nine. अब देखिए सोल्व किया तो हमारे पास आंसर आ गया ट्वेंटी सेवन ट्रायंगल्स। एक एग्जांपल और लेते हैं। अब देखिए इसके अंदर जो हमारा क्वेश्चन है थोड़ा डिफरेंट हो गया। अब इसके अंदर अब जो बेस के ट्रायंगल अकाउंट करते हैं, देखिए ये क्या हो गया वन, ये हो गया टू, थ्री, फोर एंड फाइव। अब देखिए फाइव एक क्या है, ओड नंबर, मतलब विषम संख्या। अब पाँच एक विषम संख्या है, मतलब एन की वैल्यू हमारे पास क्या है, पाँच। अब देखिए जब विषम हो या फिर ओड नंबर हो तब हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या हो जाता है, फॉर्मूला आपको याद रखना है n N plus two, two N plus one. अब यहाँ पर देखिए सिंपली एक जो इवन वाला फॉर्मूला था उसमें एक चीज़ माइनस हो जाएगी, minus one divided by eight, मतलब सारा फॉर्मूला सेम है, बस ऊपर एक हमें क्या करना है, माइनस वन करना है। अब देखिए एन की वैल्यू यहाँ पर फाइव है, फाइव पुट करते हैं, फाइव, फाइव प्लस टू क्या होता है, देखिए टेन, सॉरी फाइव प्लस टू क्या हो जाएगा हमारा सेवन। फिर देखिए five, five into two ten, ten plus one eleven, minus one divided by eight. अब देखिए हम एट से पहले डिवाइड नहीं कर सकते, सबसे पहले हमें ऊपर जो है उसको सोल्व करना पड़ेगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं, हम आगे सॉल्व करेंगे। देखिए फाइव इंटू सेवन ये होता है थर्टी फाइव। अब देखिए थर्टी फाइव को मल्टीप्लाई करना है इलेवन सा। मैं इसकी आपको ट्रिक बता चुका हूँ कैलकुलेशन ट्रिक के अंदर, लेकिन फिर भी बताता हूँ। देखिए अगर थ्री नंबर्स हैं, सॉरी टू नंबर हैं, तो हमें लाइन लगानी है कितनी, three, one two and three. देखिए यहाँ पर आगे वाला नंबर, यहाँ पर ये, और बीच में इन दोनों का सम, मतलब इनका जो मल्टीप्लाई हो गया वो हो गया three hundred eighty five minus one and divide by eight. अब देखिए और सोल्व करते हैं इसको, ये हो जाएगा three eighty four divide by eight. Eight से डिवाइड करते हैं, फोर टाइम्स जाएगा थर्टी टू, तो यहाँ पे बचा सिक्सटी फोर एट, मतलब फोर्टी एट ट्रायंगल्स हैं इसके अंदर। देखिए मैं जल्दी से दोबारा बता देता हूँ क्या था। बेस में हमने काउंट किया, ये थे इवन नंबर, सॉरी ये थे ओड नंबर। अब ओड नंबर थे मतलब फाइव ट्रायंगल थे। एन की वैल्यू फाइव आती है। देखिए इवन का जो फॉर्मूला था, इवन का फॉर्मूला मैंने आपको क्या बताया था, N N plus two, two N plus one divide by eight, लेकिन इसके अंदर क्या हो गया, अब एक माइनस वन आ गया। देखिए five, five plus two seven into five into two ten plus one eleven minus one. अब देखिए पहले डिवाइड नहीं कर सकते, पहले ऊपर जो है अपने इक्वेशन है उसको सोल्व करनी पड़ेगी। अब देखिए five into seven thirty five होता है और थर्टी फाइव इंटू इलेवन मैं कैलकुलेशन ट्रिक्स करा चुका हूँ, दोबारा बता चुका हूँ आपको कैसे करना है। माइनस वन किया, एट से डिवाइड करने पर आपका आंसर आ गया फोर्टी एट ट्रायंगल्स। तो देखिए सिंपली ऐसा कभी भी आपको ऐसा ट्रायंगल दिखे, नंबर ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है, सीधा फॉर्मूला लगाइए, आंसर पाइए जल्दी से। आपका ये ssc patwari इन सब में ये क्वेश्चन आता है, तो सोल्व कीजिए। नेक्स्ट देखते हैं ऐसे तरीके के, सिंपली अगर ऐसे आ जाए तो क्या करेंगे, देखिए काउंट करेंगे वन टू। अब देखिए हमें क्या करना है, जितने ट्रायंगल आपको अंदर दिख रहे हैं उन्हें क्या करना है, नंबर लगाने हैं। देखिए वन टू हो गए, अब नंबर ऑफ ट्रायंगल हम फाइंड करेंगे, वन प्लस टू ये हो गया थ्री। अब ये देखिए ये तो एक आसान शेप है, इसके अंदर आपको अंदर ही दिख रहा है, मतलब वन टू एंड ये बड़ा वाला को एक हो गया थ्री।
नेक्स्ट देखते हैं one two and three add कर देंगे, देखिए one plus two plus three ये हो जाएंगे हमारे पास सिक्स Triangles। कैसे, देखिए वन टू थ्री, एक ये बड़े वाला चार, एक ये वाला पाँच और एक ये वाला हो गया हमारे पास छः। नेक्स्ट देखते हैं, अगर इसी के अंदर आपको एक triangle और दे दिया जाए, अब यहाँ पर देखिए one two three and four, अब फोर हैं तो इनको ऐड कर देंगे one plus two plus three plus four, ये हो गया हमारे पास। देखिए one plus two three, three plus three six, six plus four ten, मतलब इसके अंदर कितने Triangles हैं, टेन Triangles। अब एक चीज़ और देखिए, यहाँ पर अगर मैं इस triangle को बीच में से दो पार्ट कर दूँ, मतलब एक लाइन और आ गई, तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, वन प्लस टू ये भी क्या है वन प्लस टू, मतलब ये भी थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री, टोटल कितने Triangles हो गए इसके अंदर, सिक्स आपका आंसर आ जाएगा। इसी वाले triangle की अगर अपने बात करें, देखिए इसके अंदर मैंने इसको डिवाइड कर दिया इस पार्ट में, एक लाइन और आ गई, तो देखिए one two three, one two three and one two three. अब देखिए इनका सम अगर अपने देखें तो सिक्स था, थ्री पार्ट्स में डिवाइड हुआ, मतलब देखिए one two and three, three parts में डिवाइड हुआ, थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो हमारे पास आ गए एटीन Triangles। तो बच्चों मैं आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा, ये ट्रिक समझ में आई होगी। आप इस फॉर्मूले को याद कीजिए, इसके ऊपर कमांड बनाइए, प्रैक्टिस कीजिए, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे ये उतना ही अच्छा होता जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं, तब तक प्रैक्टिस करते रहिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.